आज हम यहाँ पे MI-A1 और Lenovo K8 Plus की बीच camera comparison करेंगे दोनों में ही आपको dual camera setup मिलेगा अगर MI-A1 की बात करें यहाँ आपको 12MP का dual camera setup मिलेगा जिसमें primary lens wide angle होगा और secondary lens telephoto lens होगा जो की 2x optical zoom करके आपको दे सकता है और अगर है यहाँ Lenovo K8 Plus की बात करें तो यहाँ आपको 13MP का dual camera setup मिलेगा हम यहाँ पे दोनों mobile camera की boundaries को push करेंगे और देखेंगे किस तरह से दोनों perform कर रहे हैं अलग-अलग situation में अगर हम यहाँ बात करेंगे तो हम macro test perform करेंगे outdoor condition में test perform करेंगे color reproduction test करेंगे HDR test करेंगे किस तरह से normal और HDR में difference आ रहा है दोनों mobile हो में 2X optic zoom का यूज़ करके images capture करेंगे MAEvent से और उससे Lenovo K8 Plus से compare करेंगे video stabilization test करेंगे और focus length चेक करेंगे कि minimum focus length दोनों में किस तरह के मिल रही है साथ में professional mode चेक करेंगे दोनों के और फिर low light performance चेक करेंगे artificial lighting condition में किस तरह से कर रहे है और extreme low light में किस तरह से perform कर रहे है और उसके बाद हम result को finalize करेंगे video recording में आपको MAEvent में ज़्यादा option मिलेंगे जैसे 4K और full HD video recording 30fps के साथ slow motion video recording जबकि Lenovo K8 Plus में आपको full HD HD और VGA video recording मिलेगी 30fps के साथ किसी भी तरह की slow motion video recording नहीं मिलेगी और MAEvent की update के बाद slow motion video recording बग फिक्स हो चुका है और full HD और 4K आपको 30fps के साथ मिलने लगे हैं अगर हम अपनी फर्स्ट इमेज की बात करें तो आप देख सकते लेने वोने बहुत अच्छी मेंज केप्चर करी एक पर्फेक्ट मैक्रो शॉट यहां लग रहा है अपने प्राइमरी केमरे से और अगर अगर हम अपनी नेक्स्ट इमेज की बात करें तो आप देख सकते हैं यहां पर पीछे ब्राइटर लाइटिंग कंडिशन थी उसे कंट्रोल करना था साथ में मैन आपजेक्ट को फोकस करना तो यहां पर लेने वो केट प्लस को थोड़ा स्ट्रेगल करना पड़ा है जबकि एमाई एवन ने यहां पर्फेक्ट शॉट लिया बहुत अच्छे से लाइटिंग कंडिशन को यहां फिर डैनेमिक रेंज को यहां कंट्रोल किया है और अब्जेट को फोकस किया यहां पर एमाई एवन ने हम अपनी नेक्स्ट इमेज की बात करें तो आप देख सकते हैं यहां पर लेनेवो केट प्लस ने बहुत अच्छे अरे पर्फेक्ट मैक्रो शॉट यहां लिया है और अगर में यहाँ डीटेल की बात कर तो डीटेल ज्यादा कैप्चर करी है लेनेवो केट प्लस ने, जबकि MIA1 को थोड़ा struggle करना पड़ अपने detail के साथ, लेकिन images दूनों ने बहुत अच्छे capture करी, मैंने dual camera का यूज करके images करें, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर detail तो दोनों ने बहुत अच्छे capture करी है, जबकि MIA1 ने थोड़ सी yellow strength में image capture करी है, जबकि MIA1 ने थोड़ सी yellow strength में image capture करी है, जबकि MIA1 के 8 प्लस ने accurate color यहाँ reproduce किया है, जबकि MIA1 को थोड़ा struggle करना पड़ अपने color reproduction में थोड़ सा yellow strength के साथ image capture करी है, अगर हम यहाँ बात करें detail की तो दोनों ने ही बहुत अच्छे detail यहाँ capture करी है, इसके बाद अगर हम अपने next image की बात करें तो आप देख सकते हैं, यहाँ दोनों ने ही बहुत अच्छे detail capture करी है, लेने वो और MIA1 ने, लेकिन अगर हम यहाँ पे color reproduction की बात करें तो MIA1 ने यहाँ ज़्यादा अच्छा गाम किया है, आप देख सकते हैं, यहाँ पे लेने वो केट प्लस को struggle करना पड़ा, जबकि MIA1 ने यहाँ exact color reproduce किया है, next image की बात करें तो आप देख सकते हैं, लेने वो ने यहाँ बहुत अच्छी image capture करी, यहाँ मैं dual camera का use करके images capture कर रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं, यहाँ MIA1 ने भी बहुत अच्छी और बहुत accurate image capture करी, किसी दोनों को ही यहाँ पे depth of field में किसी भी तरह की problem नहीं गई है, लेकिन अगर हम यहाँ बात करें color reproduction और detail की, तो यहाँ MIA1 ने ज़्यादा detail capture करी, साथ में color reproduce भी accurate कर रहा हमने dual camera setup के साथ MIA1, बात करें तो linearo k8 plus ने बहुत अच्छी image capture करी, एक perfect depth of field create करी है यहाँ पे, जबकि आगर मैं यहाँ MIA1 की बात करें तो MIA1 ने भी यहाँ बहुत अच्छे से image capture करी है, और detail की बात करें तो detail ज़्यादा MIA1 ने capture करी है, यहाँ पे color reproduction का issue थोड़ा सा आया कि हलका सा yellow strength MIA1 पे आ चुका है, हम यह देख रहे हैं, जैसी green color आता है background में, या फिर आजू बाजू तो MIA1 ज़्यादा च्छवर करता है color reproduction में, और linearo kate plus को struggle करना पड़ता है, जैसी background से green color हट जाता है, other colors आ जाते हैं, तो यहाँ linearo kate plus accurate color reproduce कर रहा है, आप देख सकते हैं, इमेजों में, previous image में, linearo kate plus थोड़ा yellow strength में image के capture कर रहा था, अब आप देख सकते हैं, यहाँ पे accurate color reproduce कर रहा है, जबकि M.I.E.V.E.N. थोड़ो सा yellow strength में हो जाया, अगर हम अपने next image की बात करें, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पे फिर से same चीज हो गई, जैसी green color background में आया, तो यहाँ पे M.I.E.V.E.N. जादा अच्छा काम के अपने color reproduction में, आप देख सकते हैं, M.I.E.V.E.N. जादा accurate color reproduce कर रहा है, जबकि Lenovo K8 Plus को यहाँ struggle करना पड़ रहा है, थोड़ा सा yellow strength लेने वो K8 Plus में आ गया, लेकिन अगर हम यहाँ बात करें, डीटेल की तो यहाँ पे M.I.E.V.E.N. ने जादा detail केप्चर कर रहा है, यहाने टू मीटर के अप्रॉक्स जब डिस्टेंस हो रही है, तो परफेक्ट डेप्ट आफ फिल्ड क्रियेट कर रहा है, M.I.E.V.E.N. अपने डूवल केमरा, अगर मैं यहाँ फुल S.D. में 30FPS के साथ वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करूँ, तो आप देख सकते हैं, डीटेल तो दोनों ही बहुत अच्छी केप्चर कर रहे हैं, यहाँ M.I.E.V.E.N. ज़्यादा एक्कूरेट कलर रिप्रॉडियूस कर रहा है, जबकि लेने वो केट प्लस थोड़ा से यलो स्टेंट में वीडियो रिकॉर्ड कर रहा है, मैं डूल केमरे का यूज़ करके इमेज़ केप्चर कर रहा हूँ 2.5 मीटर से, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पे M.I.E.V.E.N. बहुत अच्छा वर कर रहा है, और एक परफेक्ट डेप्ट आफ फिल्ड करेट करके दे रहा है, जबकि लेनेवो केट प्लस को यहाँ श्ट्रगल करना पड़ रहा है, आइडियल सिच्वेशन में भी आप देख सकते हैं कि फ्रेंट में जो आबजेक्ट है, उसको छोड़के अधर आबजेक्ट भी यहाँ पे फोकस हो चुके हैं, जबकि MIA1 ने परफेक्ट आबजेक्ट को फोकस करके बैकराउंड को बलर किया है यहाँ पे, और साथ में डेटेल की बात करें तो डेटेल भी ज़्यादा कैप्चर करी हैं यहाँ पे MIA1 में, और साथ में जएदा डेटेल यहाँ शो कर रहा ही हाँ, भाकी दोनों ने ही बहुत आच़ा काम कीया है, दोनों ने ही बहुत अच्छे से कैप्चर करी है, अगर कलर रिप्रोडेक्शन की बात करें तो दोनों ने ही accurate कलर Riproduce किया, ज्यादा डिफरेंस यहां नहीं दिख रहा है साथ में डिटेल भी दोनों ने ही बहुत अच्छी कैप्चर करी है अगर हम अपने next image की बात करें तो यहां में dual camera का यूज करके images कैप्चर कर रहा हूं 2.5 मीटर से तो आप देख सकते हैं यहां पे MIA1 बहुत अच्छा वर कर रहा और एक perfect depth of field क्रेट करके दे रहा है जबकि लेनेवो केट next image की बात करें तो यहां पे लेनेवो के 8 प्लस ने बहुत अच्छी image कैप्चर करी डीटेल भी बहुत अच्छी से कैप्चर करी साथ में color reproduce भी accurate रखा यहां पे और अगर हम यहां MIA1 की बात करें तो MIA1 ने भी यहां बहुत अच्छी से color reproduce किया है थोड़ा सा yellow tint आया है अगर हम MIA1 की बात करें तो यहां पे थोड़ा सा yellow tint में जरूर कैप्चर करें लेकिन depth of field परफेक्ट करा है यहां पे MIA1 ने अपने next image की बात करें तो आप देख सकते हैं लेनेवो ने perfect color reproduce किया है और depth of field भी अच्छी create करें लेकिन अगर MIA1 से compare करें तो MIA1 ने थोड़ा सी yellow tint में लेकिन perfect depth of field यहां create करी है MIA1 ने आप देख सकते DSLR like effect यहां MIA1 में आपको मिल रहा है अब हम यहां पे autofocus टेस्ट करेंगे आप देख सकते हैं यहां पे लेनेवो केट ब्लस ज्यादा चावर कर रहा है जब background में detail ज्यादा है और हम closer object को focus कर रहे हैं तो यहां लेनेवो केट ब्लस ज्यादा चावर कर रहा है MIA1 को यहां struggle करना पड़ रहा है जबकि मैंने focus mode CAF set करके रखा है MIA1 में अगर हम यहां बात करें जूम करके भी अगर मैं यहां object को focus करने ही कोशिश करू तो MIA1 को struggle करना पड़ रहा है लेकिन लेनेवो केट प्लस बहुत अच्छे से object को यहां focus कर रहा है अब हम यहां पे exposure control test perform करेंगे याने जब background में brighter situation आ जाती तो किस तरह से mobile man object को focus करके situation को maintain करते हैं या बोले dynamic range किस तरह से balance करते हैं तो अगर हम अपनी first image की बात करें तो आप देख सकते हैं लेनेवो केट प्लस ने बहुत अच्छे से काम किया है accurate color reproduce किया है और balance dynamic range है जब कि MI1 को थोड़ा struggle करना पड़ा अपने dynamic range के साथ आप देख सकते हैं जो man object है उसको थोड़ा डार कर दिया यहां पर MI1 ने वो केट प्लस ने अपने dual camera के साथ बहुत अच्छे image capture करी है एक dynamic range को balance रखा है लेकिन MI1 ने भी यहां बहुत अच्छा काम किया थोड़ा सा और expose हो गया background लेकिन man object को बहुत अच्छे से focus करके detail capture कर देखें तो आप देख सकते perfect depth of field यहां create कर रहा है MI1 लेकिन लेने वो को थोड़ा से struggle करना पड़ा अगर detail की बात करें तो detail भी ज्यादा capture करी है MI1 दोनों ने ही बहुत अच्छा काम किया है लेकिन अगर हम exposure control की बात करें तो यहां दोनों ने बहुत अच्छे से detail capture करी अप बहुत अच्छी रही है और अगर MI1 की बात करें तो थोड़ से यह ले स्टेंट के साथ MI1 ने भी बहुत अच्छा काम किया detail बहुत अच्छी capture करी है और अगर dynamic range की बहुत अच्छा काम करें तो आप देख सकते हैं यहां पर MI1 ने ज्यादा अच्छा काम किया है एक balance dynamic range यह की MI1 को यहां struggle करना पड़ा अपनी primary camera के साथ आप देख सकते हैं थोड़ा सा yellow strength में MI1 है साथ में detail भी उतनी अच्छी capture नहीं कर पाया है लेकिन अगर हम 2x optic zoom का यूज़ करके image capture करें तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छी detail capture करा MI1 ने और इससे compare करें linear okay plus की image से तो आप द देख सकते हैं यहां पर ज्यादा difference नहीं दिख रहा है color reproduction ज़्यादा अच्छा है यहां linear okay plus का है लेकिन अगर detail की बात करें detail दोनों नहीं बहुत अच्छी capture करी जब मैंने MI1 के 2x optic zoom का यूज़ करके image capture करी है यहां अगर हम यहां zoom in test की बात करें तो MI1 में आपको 10x zoom मिलेगा जबकि लेने वो में आपको 4x zoom मिलेगा यहने zooming ज्यादा मिलेगी MI1 में लेकिन अगर detail की बात करें तो MI1 उतनी detail capture नहीं कर पाता है zoom in में तो यह एक difference आ बाकि यह हां आपको judge करना है और आपको decide करना है किस तरह स से आपको difference समझ में आ रहा है दोनों ही footage में अब हम यहां पे sdr mode compare करेंगे दोनों ही mobile का आप देख सकते हैं पहले मैं normal images capture कर रहा हूं फिर sdr और उसके आद हम दोनों को compare करेंगे तो आप देख सकते हैं यहां पर लिनेवो के प्लस ज्यादा अच्छा वर कर रहा है अपने normal image में यानि ज्यादा detail capture कर रहा है accurate color reproduce कर रहा है अगर हम यहां बात करें sdr mode की तो आप देख सकते हैं यहां पर भी लिनेवो ज्यादा अच्छा काम कर रहा है अब हम dual camera का यूज करके image capture करेंगे फिर sdr mode में image capture करके compare करेंगे तो आप देख सकते हैं अगर मैं dual camera की image बताओ या depth of field की तो यहां MI even बहुत अच्छा काम कर रह यहां पर अपने dual camera के साथ अगर मैं sdr mode की बात करो तो आप देख सकते हैं यहां पर लिनेवो ओवर एक्सपोज हो गया जबकि MI even ने थोड़ा control करके रखा या ने यह बुल सकते कि MI even ने ज्यादा अच्छा काम किया sdr mode में अब हम यहां पर color reproduction test perform करेंगे अगर हम अपनी first image की बात करें तो आप देख सकते हैं MI even ने बहुत अच्छी image capture करी है और लिनेवो के 8 plus ने बहुत अच्छी image capture करी है अगर मैं यहां difference की बात करूँ तो ज्यादा difference यहां नहीं है दोनों ने ही बहुत अच्छा काम किया और accurate color यहां reproduce करके दे रहे हैं अब हम yellow color test करेंगे sunlight condition में आप देख सकते हैं लिनेवो ने बहुत अच्छी image capture करी है किसी भी तरह का overexposed object नहीं देख रहा है MI1 की बात करें तो MI1 ने भी बहुत अच्छी से object को capture किया है अगर मैं यहां difference की बात करूँ तो यहां आप texture में difference देख सकते हैं लिनेवो के 8 note ने ज्यादा अच्छा काम किया अपने detail में बाकि इतना ज्यादा difference यहां नहीं दिख रहा है मैं बोलूँगा दोनों नहीं बहुत अच्छा color reproduce किया यहां पर yellow और orange color को reproduce करना किसी भी mobile के लिए बहुत typical काम होता है sunlight condition में तो आप देख सकते हैं next image में लिनेवो के 8 plus ने बहुत अच्छे से color reproduce किया और detail भी बहुत अच्छे से capture करी है और अगर MIA1 की बात करें तो MIA1 ने भी बहुत अच्छे से detail capture करी है यहां पर अगर हम अपनी next image की बात करें तो आप देख सकते हैं यहां पर color reproduction दोनों का लगबग similar है यानि यह बोल सकते हैं detail और साथ में object को बहुत अच्छे से focus किया और color को accurate reproduce दोनों ने ही किया यहां पर इसके बाद अगर हम अपनी next image की बात करें तो आप देख सकते हैं लिनेवो ने बहुत अच्छी image capture करी एक balance dynamic range आप देख रही है और MI ने भी बहुत अच्छे से image capture करी है अगर हम यहां difference की बात करें तो आप देख सकते हैं MI थोड़ा brighter side है और लिनेवो ने accurate color reproduce किया तो मैं बहुत अच्छा काम किया है लिनेवो केट प्लस ने अगर हम indoor lighting condition की बात करें यहां पे तो आप देख सकते हैं indoor lighting condition में दोनों ही बहुत अच्छा काम कर रहे हैं मैंने यह dual camera का use करके image capture करी है तो यहां color reproduction दोनों का ही बहुत similar रहा है मैं बूल सकता हूँ MI ने यहां ज़्यादा अच्छा काम किया है और अगर हम detail के मामले में बा तो आप देख सकते हैं यह perfect bouquet effect create हुआ है दोनों ही mobile से और अगर मैं color reproduction की बात करो तो यहां पे लेनेवो ने ज्यादा accurate color reproduce किया और ज्यादा detail capture करी है अगर हम अपने next image की बात करें तो आप यहां देख सकते हैं दोनों ने ही बहुत अच्छे से image capture करी है यहां blue light का effect था तो अब यहां आपको decide करना आपको किस तरह की image यहां पसंद आ रही है अब हम professional mode या manual mode on करके images capture करेंगे दोनों ही mobile से अगर मैं professional mode या manual mode की बात करूँ तो दोनों में ही आपको focus control याने manual focus, wide balance control, exposure control, ISO control मिलेगा साथ में MIA में आपको wide angle lens और 2x optical lens का option भी मिलेगा अगर मैं यहां बात करूँ तो आप देख सकते हैं MIA1 में बहुत अची image capture करी है मैंने minimum focus distance यहां set करी थी और लेने वो से minimum focus distance पर image capture करी है तो आप देख सकते हैं जब green color आ रहा है तो थोड़ा सा problem जारी है लेने वो को यहां पर wide balance control करने में मैंने wide balance control यहां नहीं किया है यहां wide balance auto ही रखा ह तो आप देख सकते हैं लेने वो को यहां थोड़ी problem गई है लेकिन actual में यह test में focus lens अगर हम यहां focus length यह focus distance की बात करें object और camera की बीच तो आप देख सकते है minimum focus distance आ रही है लेने वो के 8 plus की 10 cm जबकि MIA1 की आ रही है 6 cm याने आपको minimum 6 cm तो चाहिए MIA1 और object के बीच और minimum 10 cm च की बात करें तो यहां पर color accurate reproduce किया है लेने वो के 8 प्लस ने और अगर हम detail की बात करें तो detail भी बहुत अच्छी capture करी है लेने वो के 8 प्लस ने तो मैंने यह dual camera का यूज़ करके image capture करी आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से दोनों ने depth of field क्रेट करी है और साथ में color reproduce लेने वो ने बहुत अच्छी image capture करी है और MI की बात करो MI ने भी बहुत अच्छी image capture करी है अगर हम यहां detail की बात करें तो लेने वो ने ज्यादा detail capture करी जबकि MI को struggle करना पड़ा है noise के साथ मैं अपनी next image की बात करो जब मैंने HDR mode on करके image capture करी है तो यहां पर आप देख सकते ह लेकिन थोड़ा overexposed हो गया है man object यहां पर MI का जबकि लेने वो ने बहुत अच्छी से capture किया man object की detail अगर हम अपने next object की बात करें यहां मैंने flash का use करके image capture करी primary camera से तो आप देख सकते हैं यहां पर लेने वो केट प्लस की image को ज्यादा ही yellow हो गई है जबकि MI1 ने एक natural color balance रखा है मैं यह बूल सकते हैं मैं यहां ज्यादा अच्छा काम किया है flash का use करके अगर मैं हाँ indoor lighting condition की बात करूँ जब extreme low light condition तो नहीं थी लेकिन lighting condition low थी तो आप देख सकते हैं यहां पर लेने वो ने ज्यादा अच्छा काम किया अपने dual camera setup के साथ जबकि MI को थोड़ा struggle करना पड़ा है image की detail capture करने में तो मैं यह बूल सकता हूं यहां पर ज्यादा अच्छा काम किया लेने वो केट प्लस ने अब हम यहां पर front camera test perform करेंगे अगर मैं हाँ specifications की बात करूँ तो लेने वो केट प्लस में आपको 8 MP का front camera मिलेगा और MI A1 में आपको 5 MP का front camera मिलेगा अगर वीडियो recording की बात करो दोनों ही full HD 30 fps के साथ वीडियो record कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं यहां पर लेने वो की image थोड़ी control लग रही है और MI थोड़ी सी yellow stint में है बाकी दोनों ही बहुत अच्छा capture कर रहा है अगर मैं exposure control की बात करूँ तो MI ज़़ज़ अच्छा काम कर रहा है अपने exposure control में अब देख सकते हैं यहां पर dynamic range को control नहीं कर पा रहा है अपने front camera से लेने वो जबकि MI बहुत अच्छे से यहां control कर रहा है और अगर मैं object की detail की बात करूँ तो दोनों ही बहुत अच्छा काम कर रहा है यहां थोड़ा सा wide angle lens आपको लेने वो में मिल रहा है यहां बाकि अगर मैं detail की बात करूँ या exposure control की बात करूँ तो आप देख सकते हैं MI ने balance रखा हुआ है जबकि लेने वो कई जगह बहुत ज़्यादा bright हो जा रहा है और कई जगह बहुत ज़्यादा dark हो जा रहा है याने dynamic range बिल्कुल control नहीं कर पार अपने front camera से लेने वो जबकि MI माई ने balance image या balance footage रखी हुई है अगर मैं हाँ front camera की images की बात करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लेने वो की image थोड़ी over sharp है साथ में background over exposed हो गया है जबकि MI ने यहाँ balance image capture करी है color tone की बात करें तो color tone आप difference देख सकते हैं थोड़ा से reddish में है लेने वो में और थोड़ा से dull side है MI में अब हम यहाँ पर stability test कर रहे हैं दोनों ही mobile से आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा wind pressure यहाँ पर है यहाँ ने wind noise यहाँ आ सकती है दोनों ही mobile के माइक में हैं हम यहाँ पर stability test कर रहे हैं दोनों ही mobile से आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा wind pressure यहाँ पर है यहाँ ने wind noise यहाँ पर आ सकती है दोनों ही mobile के माइक में है कि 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 मार के दिल का और का मैं कहीं का ना रहा क्या करूँ है दिल गुवा जलाया जा दू तेरी आखों का ये तेरा का तिल हो रहा सम्हा लो मुझ को ओ मेरे यारो सम्हा जो मुश्किल हो रहा कि ये ओुखा जडर्कर relative तो कि मुश्किल हो रहा क्या जर जडरो अगर हम conclusion की बात करें तो M.I.E.V.N. थोड़ा सो yellow stone में image capture कर रहा है जबकि लेने वो के 8 प्लस यहां ज्यादा अच्छे से color reproduce कर रहा है तो जस्ट इसका उल्टा हो जा रहा है जब green color से surrounded object मिल रहा है तो वहाँ पे M.I.E.V.N. ज़्यादा accurate color reproduce कर रहा है जबकि लेने वो के 8 प्लस थोड़ा सा yellow stint में आ जा रहा है और अगर हम यहां बात करें depth of field की तो depth of field में M.I.E.V.N. बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है जबकि लेने वो को थोड़ी सा struggle करना पड़ रहा है depth of field के साथ इसके बाद अगर हम बात करें वीडियो की तो autofocus में यहां problem जा रही है M.I.E.V.N. को जबकि लेने वो बहुत अच्छे परफॉर्म कर रहा है जबकि लेने वीडियो कर रही है